bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और rjd चीफ lalu Prasad yadav की बहू ऐश्वर्या को आखिरकार घर में एंट्री तो मिल गई है, लेकिन इससे पहले बीते 48 घंटों में जमकर हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ। इस पूरे ड्रामे से प्रदेश के सबसे बड़े सियासी कुनबे यानी लालू परिवार की जमकर किरकिरी हुई। लालू फैमिली में जारी इस ड्रामे को लेकर सियासत साधने की भी पूरी कोशिश की गई। ऐसे में आइए जानते हैं इस पूरी घटना की तीन बड़ी इनसाइट स्टोरी के बारे में। नंबर 1, ऐश्वर्या का राबड़ी मीसा पर गंभीर आरोप। दरअसल ये पूरा मामला तब शुरू हुआ जब ऐश्वर्या ने अपनी सास rabri devi और नंद misa bharti पर उन्हें प्रताड़ित करने और घर से निकालने का आरोप लगाया। इतना ही नहीं, ऐश्वर्या ने घर से निकालने और खाना तक नहीं देने के गंभीर आरोप लगाए। फिर क्या था, बेटी का दर्द पिता चंद्रिका राय से देखा नहीं गया और वो लालू के घर के बाहर धरने पर बैठ गए। चंद्रिका राय ने तो यहाँ तक कह दिया कि उन्हें शर्म आती है कि ऐसे घर में बेटी का रिश्ता किया जहां उसे शादी के बाद से टॉर्चर किया जा रहा है। इसके बाद बेटी को न्याय मिलवाने तक वो वहीं डटे रहे। नंबर 2, rabri devi ने बताया ऐश्वर्या से जान का खतरा। इससे पहले लालू यादव की पत्नी और तेज प्रताप की मां rabri devi ने खुद बहू ऐश्वर्या से अपनी जान को खतरा बताया। राबड़ी ने कहा था कि उन्हें ऐश्वर्या से जान का खतरा है और ऐसे में वो अपने घर में तो एंट्री नहीं देंगी। मामला पुलिस तक पहुंच गया। बताया जा रहा है कि लालू के परिवार की तरफ से भी ऐश्वर्या के खिलाफ एफआईआर की तैयारी हो गई थी। सूत्रों की माने तो लालू परिवार के सदस्य देर रात तक बहू के साथ समझौते की कोशिशों में जुटे रहे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आखिरकार सुबह जाकर ऐश्वर्या के घर में एंट्री हुई। ये भी कहा जा रहा है कि दोनों पक्षों के बीच सहमति इस बात पर है कि ऐश्वर्या इस मामले में एफआईआर दर्ज नहीं कराएंगी, क्योंकि राबड़ी नहीं चाहती कि केस दर्ज हो और उनका परिवार और मुश्किलों में फंसे। और नंबर 3, लालू कुनबे के विवाद पर राजनीति। खबरों की माने तो इस पूरे हाई वोल्टेज ड्रामे को लेकर सियासत चमकाने की भी कोशिश की गई। खबर है कि कुछ लोग इस पूरे मामले में चंद्रिका राय के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी भी कर रहे थे ताकि लालू परिवार की फजीहत हो, लेकिन बात नहीं बन पाई। INDIA NEWS VIRAL की रिपोर्ट।